टेक्नोलॉजी की हमारी लाइफ में बहुत इंपॉर्टेंस है और आजकल करीब करीब सभी बिजनेसेस टेक्नोलॉजी पर डिपेंडेंट हैं। तो आज के इस वीडियो में मैं टेक्नोलॉजी सेक्टर की बात करूंगा और साथ ही इस सेक्टर से जुड़े हुए एक NFO को रिव्यू करूंगा। नमस्कार, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel पर। मैं हूं Pankaj Mathpal, certified financial planner. हम जैसे ही घर से निकलते हैं तो अक्सर मैप का इस्तेमाल करते हैं जो कि टेक्नोलॉजी बेस्ड है। हम शॉपिंग करते हैं, हम फूड की डिलीवरी लेते हैं, हर चीज में टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल होता है। यहां तक कि पैसों के लेन देन में हम टेक्नोलॉजी का यूज करते हैं। हम नेट बैंकिंग करते हैं, मोबाइल ऐप का इस्तेमाल करते हैं, यानी कि फिनटेक की इंपॉर्टेंस भी हमारी लाइफ में बढ़ती जा रही है। हम जिस तरह से पहले अपने डॉक्यूमेंट्स को सेव करने के लिए फाइल का इस्तेमाल करते थे, अब वो फाइल भी कंप्यूटर पर बनती हैं। हम क्लाउड बेस्ड स्टोरेज का इस्तेमाल करते हैं और दिन में कई बार हम सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स का इस्तेमाल करते हैं, यानी कि टेक्नोलॉजी अब हमारी लाइफ का हिस्सा बन चुकी है। सुबह से लेकर शाम तक हम कदम कदम पर टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हैं। Virtual meetings, webinars, video conferencing, online education, ये सब टेक्नोलॉजी की बदौलत मुमकिन हो पा रहा है। तो इसमें कोई शक नहीं है कि टेक्नोलॉजी सेक्टर में लंबे वक्त में अच्छी ग्रोथ देखने को मिलेगी। गवर्नमेंट ने IT sector में 100% एफडीआई अलाउ की हुई है। साथ ही IT hardware में प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव अनाउंस किया है, जिसका फायदा इस सेक्टर को मिलेगा। और साथ ही फास्ट ट्रैक डिजिटाइजेशन का फायदा और साथ ही यूपीआई के थ्रू यदि आप पेमेंट की बात करें तो यहां पर ट्रांजैक्शंस में 100% का इंक्रीमेंट देखा गया है। तो इन सब बातों का इस सेक्टर को बेनिफिट मिलेगा और इस सेक्टर में इन्वेस्टमेंट करने पर लंबी अवधि में यहां पर अच्छे रिटर्न्स की उम्मीद की जा सकती है। तो जैसा कि मैंने शुरुआत में कहा था कि आज मैं IT sector से जुड़े हुए एक NFO को रिव्यू करूंगा, तो मैं बात करूंगा Aditya Birla Sun Life Nifty IT ETF की। अब जैसा कि नाम से पता चलता है कि ये एक IT sector specific fund है और इस फंड के पोर्टफोलियो में IT companies होंगी और साथ ही क्योंकि ये एक ईटीएफ है, यानी कि ये एक्सचेंज ट्रेडेड फंड है। एक्सचेंज ट्रेडेड फंड्स का फायदा ये होता है कि इनमें ट्रांसपेरेंसी होती है, रियल टाइम बेसिस पर इन्हें खरीदा और बेचा जा सकता है, यानी कि मार्केट आवर्स में जिस तरह से आप शेयर्स खरीदते और बेचते हैं उसी तरह से ईटीएफ को भी खरीदा और बेचा जा सकता है एक बार जब किसी ईटीएफ की लिस्टिंग हो जाती है। और सभी ईटीएफ ये स्टॉक एक्सचेंजेस में लिस्ट होते हैं। NFO के दौरान इन्हें आप डायरेक्टली कंपनी से बाय कर सकते हैं और लिस्ट होने के बाद आप अपने ब्रोकर के थ्रू इन्हें खरीद और बेच सकते हैं। एक Mutual Fund का NAV दिन में सिर्फ एक ही बार चेंज होता है, जबकि एक ईटीएफ का प्राइस दिन में कई बार चेंज हो सकता है और एक छोटे से अमाउंट से ईटीएफ में इन्वेस्टमेंट की शुरुआत की जा सकती है। सभी ईटीएफ किसी न किसी इंडेक्स को ट्रैक करते हैं, लेकिन कुछ ईटीएफ्स ऐसे होते हैं जो कि ब्रॉड बेस्ड इंडेक्स को ट्रैक करते हैं, जबकि कुछ ईटीएफ किसी स्पेसिफिक इंडेक्स को ट्रैक करते हैं। तो यहां पर जब हम बात कर रहे हैं Aditya Birla Sun Life Nifty IT index की, तो ये निफ्टी IT index को ट्रैक करेगा। जिस तरह से टेक्नोलॉजी की डिमांड बढ़ती जा रही है और गवर्नमेंट का इस सेक्टर को अच्छा सपोर्ट है, इससे ये बात तो तय है कि लंबे समय में इस सेक्टर से अच्छे रिटर्न्स की उम्मीद की जा सकती है। लेकिन एक बात याद रहे कि जब आप किसी डाइवर्सिफाइड फंड में इन्वेस्टमेंट करते हैं तो वहां पर मल्टीपल सेक्टर्स होते हैं और किसी वक्त पर किन्हीं कारणों से यदि एक सेक्टर के ऊपर दबाव होता है तो ऐसे में फंड मैनेजर्स दूसरे सेक्टर में एक्सपोजर बढ़ा देते हैं और उस सेक्टर में एक्सपोजर कम कर देते हैं, जिससे रिस्क थोड़ा कम हो जाता है। लेकिन जब आप किसी सेक्टर स्पेसिफिक ईटीएफ में इन्वेस्ट करते हैं या सेक्टोरल फंड में इन्वेस्टमेंट करते हैं तो यहां पर रिस्क और रिवार्ड दोनों ही अधिक हो सकते हैं। और साथ ही ध्यान रहे कि जब आप किसी डाइवर्सिफाइड फंड में इन्वेस्टमेंट करते हैं तो वहां पर भी आपका एक्सपोजर आईटी सेक्टर में होता है। यहां तक कि यदि आप निफ्टी 50 या सेंसेक्स पर बेस्ड इंडेक्स फंड या ईटीएफ में इन्वेस्ट कर रहे हैं तब भी आईटी सेक्टर में आपको एक्सपोजर मिलेगा। लेकिन अंतर यह है कि वहां पर जो एक्सपोजर है वो लिमिटेड होगा, लेकिन यदि आप आईटी सेक्टर फंड में इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो आपका 100% एक्सपोजर सिर्फ और सिर्फ आईटी स्टॉक्स में होगा। तो यदि इन्वेस्टर को कभी ऐसा लगता है कि आईटी सेक्टर ब्रॉडर मार्केट के मुकाबले बेहतर परफॉर्म करेगा, तब अपने पोर्टफोलियो का एक छोटा हिस्सा आईटी सेक्टर फंड में इन्वेस्ट किया जा सकता है। यदि हम निफ्टी 50 टीआरआई और निफ्टी आईटी इंडेक्स की ईयर वाइज पास्ट परफॉर्मेंस देखें तो आप देखेंगे कि अधिकतर ईयर्स में निफ्टी आईटी इंडेक्स ने निफ्टी 50 टीआरआई के मुकाबले बेहतर परफॉर्म किया है। निफ्टी आईटी इंडेक्स में लार्ज कैप आईटी कंपनीज हैं जैसे कि Infosys, TCS, Wipro, HCL, Tech Mahindra, L&T, यानी कि इस तरह की बड़ी-बड़ी कंपनीज इस इंडेक्स में हैं। तो जब आप निफ्टी आईटी ईटीएफ में इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आपको एक यूनिट बाय करने पर भी 10 कंपनियों में एक्सपोजर मिल जाता है। क्वार्टरली बेसिस पर इंडेक्स की रीबैलेंसिंग होती है, यानी कि किसी पर्टिकुलर स्टॉक का वेट इंडेक्स में यदि 33% से अधिक हो जाता है या फिर तीन टॉप स्टॉक्स का वेट यदि 62% को क्रॉस कर जाता है तो ऐसे में इसको रीबैलेंस कर दिया जाता है ताकि आपके पोर्टफोलियो में रिस्क लिमिटेड रहे। और एवरी सिक्स मंथ में इंडेक्स रिकॉन्स्टिट्यूट होता है, यानी कि यदि किसी पर्टिकुलर स्टॉक को निकालकर उसकी जगह नई कंपनी को एंट्री देनी है तो वो एवरी सिक्स मंथ में पॉसिबल होता है। तो अब सवाल यह है कि किस तरह के निवेशकों को निफ्टी IT ETF में निवेश करना चाहिए। तो ऐसे निवेशक जो पहले से Mutual Funds में इन्वेस्टमेंट कर रहे हों और अपने एक पोर्टफोलियो का एक छोटा हिस्सा IT sector में एलोकेट करना चाहते हो, उन्हें इस तरह के फंड्स के बारे में सोचना चाहिए। और साथ ही ईटीएफ में निवेश करने के लिए आपको डीमैट अकाउंट की जरूरत होती है। तो यदि आपका डीमैट अकाउंट है और आप ऑलरेडी शेयर्स में इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो ऐसे में आप एक ईटीएफ में भी इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, क्योंकि जब आप Mutual Fund में इन्वेस्टमेंट करने के साथ-साथ कुछ IT companies में इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं या दूसरे कुछ स्टॉक्स में इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, तो एटलीस्ट जब आप एक ईटीएफ में इन्वेस्टमेंट करेंगे तो आपका इन्वेस्टमेंट एक स्पेसिफिक शेयर में होने की बजाय 10 कंपनियों के एक शेयर में होगा। यानी कि जब आप निफ्टी IT ETF में इन्वेस्टमेंट करेंगे तो एक यूनिट आपको 10 कंपनियों का एक्सपोजर देगी। और ये 10 कंपनियां कौन सी हैं आप यहां पर देख सकते हैं। तो इस तरह से हर इन्वेस्टर को एक सेक्टर स्पेसिफिक फंड में इन्वेस्टमेंट करने की जरूरत नहीं है, लेकिन ऐसे इन्वेस्टर्स जो ऑलरेडी Mutual Funds में काफी समय से इन्वेस्ट कर रहे हैं और जिन्हें ऐसा लगता है कि इस सेक्टर में इन्वेस्टमेंट करके वो ब्रॉडर इंडेक्स या ब्रॉडर मार्केट के मुकाबले में बेहतर रिटर्न्स अर्न कर सकते हैं और रिस्क टेकिंग कैपेसिटी थोड़ी बेहतर है, इस तरह के इन्वेस्टर्स सेक्टोरल ईटीएफ में इन्वेस्ट कर सकते हैं। Aditya Birla Sun Life Nifty IT ETF minimum 95% Nifty IT TRI के जो स्टॉक्स हैं उनमें इन्वेस्ट करेगा और मैक्सिमम 5% कैश और कैश इक्विवेलेंट इंस्ट्रूमेंट्स में एलोकेट कर सकता है। ये NFO 20 अक्टूबर 2021 से 28 अक्टूबर 2021 के बीच खुला रहेगा और क्योंकि ये एक ओपन एंडेड ईटीएफ है तो ये स्टॉक एक्सचेंजेस में लिस्ट होगा और तब आप इसे अपने ब्रोकर के थ्रू खरीद और बेच सकेंगे। NFO के दौरान मिनिमम 500 रुपीस से इस ईटीएफ में इन्वेस्टमेंट की शुरुआत की जा सकती है और उसके बाद 100 रुपीस के मल्टीपल्स में एडिशनल परचेस किया जा सकता है और लिस्टिंग के बाद आप कम से कम एक यूनिट इसकी बाय कर पाएंगे। केवल ऐसे निवेशक जो लंबी अवधि में अधिक रिस्क लेकर ब्रॉडर मार्केट के मुकाबले में बेहतर रिटर्न्स कमाना चाहते हो, ऐसे निवेशकों को इस तरह के सेक्टर स्पेसिफिक ईटीएफ में इन्वेस्टमेंट करने पर विचार करना चाहिए। मुझे उम्मीद है ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। इस वीडियो को लाइक करना और शेयर करना ना भूलें और साथ ही यदि आपका कोई सवाल या सुझाव हो तो आप कमेंट बॉक्स में पोस्ट कर सकते हैं। और यदि आपने हमारा YouTube channel अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें। इसी तरह की महत्वपूर्ण जानकारी के साथ अगले वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी। अपना ख्याल रखिए। Thank you. जय हिंद।
Mutual fund investments are subject to market risks. Read all scheme related documents carefully.